हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NUROKIND-NEXT CAPSULE के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल शारीरिक कमजोरी, खून की कमी, नसों में कमजोरी जैसी समस्याएँ होती हैं, उन सभी कंडीशनों में इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं NUROKIND-NEXT CAPSULE के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, हर एक पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन के बारे में किस तरीके से काम करता है, क्या बेनिफिट है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं NUROKIND-NEXT CAPSULE, जो कि 10 कैप्सूल की पैकिंग होती है, एक सौ बीस रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाता है और मैनकाइंड कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। अब बात करते हैं NUROKIND-NEXT CAPSULE में आपको क्या-क्या कॉम्बिनेशन मिलता है। तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे-अच्छे कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं, जैसे कि MECOBALAMIN, जिसे मिथाइकोबालामिन भी कहा जाता है, अल्फा लिपोइक एसिड, बेनफोर्टियामाइन, पायरिडॉक्सिन जिसे विटामिन बी सिक्स कहा जाता है, बायोटिन, फॉलिक एसिड, क्रोमियम जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन हैं। अब बात करते हैं इन सभी कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। तो MECOBALAMIN, जिसका इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा एनीमिया के पर्पज़ में किया जाता है, खून की कमी में इस्तेमाल किया जाता है, शारीरिक कमजोरी की समस्या होती है, नर्वस सिस्टम में प्रॉब्लम होना, एंजाइटी, डिप्रेशन जैसी समस्याएं होती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नर्व डैमेज होना, वह किसी भी कारण से हो, नसों में कमजोरी आ जाती है, जो लंबे समय से डायबिटीज़ के पेशेंट्स होते हैं उनमें नसों की कमजोरी या नर्व का डैमेज होने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में नर्व को रिपेयर करने में काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ नसों में दर्द की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ यह डाइजेस्टिव सिस्टम को भी इम्प्रूव करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। अब बात करते हैं अल्फा लिपोइक एसिड, जो कि इसका इस्तेमाल बॉडी में से टॉक्सिसिटी को निकालने के लिए काफ़ी मददगार होता है। इसके अलावा इसे डायबिटिक नर्व पेन के पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है। नसों की कमजोरी को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नसों में दर्द की समस्या होती है तो उन सभी पर्पज़ों में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ इसे त्वचा से जुड़ी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि विटिलिगो, स्किन में डिस्कलरेशन की समस्या होती है, कोई भी जख्म बहुत जल्दी नहीं भर पाता है, तो उन सभी को जख्म को भरने में भी काफ़ी मददगार होता है। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है बेनफोर्टियामाइन, जो कि इसका इस्तेमाल नर्व डैमेज के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं। इसका भी जो कि नसों की कमजोरी को दूर करता है, डायबिटिक न्यूरोपैथी में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अल्जाइमर की समस्या में इस्तेमाल करते हैं, आर्थराइटिस का समस्या होता है, हड्डियों में दर्द, जोड़ों में दर्द की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में बेनफोर्टियामाइन काफ़ी कारगर होता है। अगला कॉम्बिनेशन है पायरिडॉक्सिन, जिसे विटामिन बी सिक्स कहा जाता है। इसके साथ ही साथ अगला कॉम्बिनेशन फॉलिक एसिड है, जो कि कंबाइंड होकर के काफ़ी अच्छा वर्क काम करने का, जो कि बॉडी में काफ़ी तरह के इम्प्रूवमेंट लाने में मदद करता है। फॉलिक एसिड जो कि ब्लड में हीमोग्लोबिन लेवल को इम्प्रूव करने के लिए, सेल के डिवीज़न फॉर्मेशन करने में, ग्रोथ करने में, डेवलपमेंट करने में काफ़ी मददगार होता है। आरबीसी काउंट को इम्प्रूव करता है, शारीरिक कमजोरी को दूर करता है, एनर्जी को मेंटेन रखने में बॉडी में काफ़ी मददगार होता है। इसके साथ ही साथ मसल्स वीकनेस को दूर करने में काफ़ी कारगर होता है। अब बात करते हैं बायोटिन, जो कि इसका इस्तेमाल मल्टीपल पर्पज़ों में किया जाता है, पर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल बालों से जुड़ी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है, जो कि बालों की टूटने की समस्या होती हैं, बालों की झड़ने की समस्या, बालों में ड्राइनेस होता है, तो उन सभी कंडीशनों में बायोटिन काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट प्ले करता है। इसके अलावा इसमें अगला कॉम्बिनेशन है जो कि क्रोमियम है, जो कि इसका इस्तेमाल मसल्स मास को इम्प्रूव करने के लिए, इसके अलावा इंसुलिन रिस्पॉन्स को इम्प्रूव करने के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो इसे ओवरऑल बहुत से पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाता है, मल्टीपल पर्पज़ में इस्तेमाल किया जाने वाला यह मेडिसिन है। इसमें मल्टीपल कॉम्बिनेशन है जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, पर इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल शारीरिक कमजोरी, नसों की से जुड़ी समस्याओं में दूर करने के लिए काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो नॉर्मली इसे दिन में एक ही बार लिया जाता है, रात को सोते वक्त खाना खाने के बाद गुनगुने पानी या गुनगुने पानी के साथ साथ ताज़े पानी के साथ भी इस्तेमाल किया जाता है। बात करें इस दवा का डोज और इस दवा को लेना है या नहीं लेना है, इन सभी बातों का कंफर्मेशन डॉक्टर के रेख देख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी कारगर होगा। इसलिए आप इसे इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर या फार्मासिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, सूट ना करने में त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, भूख ना लगना, पेट में दर्द होना, दस्त का समस्या, बेचैनी महसूस होना, इस तरह के नुकसान देखने को मिल सकता है, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें, और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख में करें, वैसे किसी के बताए जाने पर आप इसे इसे बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। तो यही था NUROKIND-NEXT कैप्सूल के बारे में और इसमें जो कॉम्बिनेशन है उन सभी के बारे में। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.